हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। मैं हूं आपके साथ प्रियंका तिवारी और आज के इस वीडियो में मैं आपको संतान सप्तमी की व्रत कथा सुनाने जा रही हूं। साथ ही साथ आप स्क्रीन पर भगवान भोलेनाथ की सामान्य पूजा भी देख पाएंगे। तो चलिए व्रत कथा प्रारंभ करती हूँ। संतान सप्तमी व्रत कथा। एक दिन महाराज युधिष्ठिर ने प्रजाजनों के हितार्थ भगवान से कहा कि हे प्रभु, कोई ऐसा उत्तम व्रत बताइए जिसके प्रभाव से मनुष्यों के सांसारिक दुख क्लेश दूर हो जाएं और वे पुत्र एवं पौत्रवान हों। यह सुनकर भगवान बोले, हे राजन, तुमने बड़ा ही उत्तम प्रश्न किया है। यह संसार नाना प्रकार के दुखों से भरा हुआ है। मैं तुमको एक पौराणिक इतिहास सुनाता हूँ, ध्यानपूर्वक सुनो। एक समय श्री लोमस ऋषि कंस राजा की मथुरापुरी में वसुदेव और देवकी के घर गए। ऋषिराज को आया हुआ देख करके दोनों अत्यंत प्रसन्न हुए और बोले, मैं जानता हूँ कि आप अत्यंत भगवत प्रेमी हैं और सदा भगवान विष्णु की भक्ति में लीन रहते हैं। फिर भी मैं देख रहा हूँ कि आपके मुख रूपी कमल मुरझाए रहते हैं। मैं इसका कारण भी जानता हूँ। लोमस ऋषि ने कहा कि हे देवकी, दुष्ट दुराचारी कंस ने तुम्हारे कई पुत्र मार डाले हैं, जिनके कारण तुम्हारा मन अत्यंत दुखी रहना स्वाभाविक है। इसी प्रकार हे देवकी, कभी राजा नहुस की पत्नी चंद्रमुखी भी दुखी रहा करती थी। जब उसने संतान सप्तमी का व्रत विधि विधान सहित किया तो उसके प्रताप से उसको संतान का सुख प्राप्त हुआ। यह सुनकर देवकी ने हाथ जोड़कर मुनि से कहा, हे ऋषिराज, कृपा करके उस रानी चंद्रमुखी का संपूर्ण वृत्तांत तथा इस व्रत का विधि विधान से विस्तार सहित मुझे वर्णन कीजिए, जिससे मैं भी इस दुख से छुटकारा पा सकूं। लोमस ऋषि ने कहा, हे देवकी, अयोध्या के राजा नहुस थे। उनकी पत्नी चंद्रमुखी थी। वह बहुत ही सुंदरी स्त्री थी। उसी नगर में विष्णुगुप्त नाम का एक ब्राह्मण भी रहता था। उसकी स्त्री का नाम भद्रमुखी था। वह भी अत्यंत रूपवान एवं सुंदरी थी। रानी और ब्राह्मणी में अत्यंत प्रेम था। दोनों सखी थीं। एक दिन वे दोनों सरयू नदी में स्नान करने के निमित्त गईं। वहां उन्होंने देखा कि अन्य बहुत सी स्त्रियां सरयू नदी में स्नान करके निर्मल वस्त्र पहनकर एक मंडप में श्री शंकर एवं पार्वती जी की मूर्ति स्थापित करके उनकी पूजा कर रही हैं। तब रानी और ब्राह्मणी यह देखकर उस मंडप के पास गईं और उन स्त्रियों से पूछा कि हे बहनों, तुम महादेव पार्वती का किस कारण से पूजन और व्रत कर रही हो? यह सुनकर स्त्रियों ने कहा कि हम संतान सप्तमी का व्रत संतान प्राप्ति हेतु कर रहे हैं। अभी हमने शिव पार्वती का पूजन चंदन अक्षत आदि से षोडशोपचार विधि से किया है। यह सब इसी पुनीत व्रत का विधान है। व्रत की विधि उनसे जानकर रानी और ब्राह्मणी ने भी मन ही मन इस व्रत को करने का संकल्प लिया और घर वापस लौट आई।
अब घर आकर वह ब्राह्मणी भद्रमुखी तो इस व्रत को नियम पूर्वक करती रही, लेकिन रानी चंद्रमुखी राजमत के कारण कभी इस व्रत को करती और कभी ना करती, कभी असावधानी के साथ इसे भुला देती। कुछ समय बाद दोनों ही मर गईं। दूसरे जन्म में रानी ने बंदरिया और ब्राह्मणी ने मुर्गी की योनि पाई। ब्राह्मणी मुर्गी की योनि में भी पिछले जन्म की बात नहीं भूली थी और भगवान शंकर तथा पार्वती जी का ध्यान करती रहती थी। उधर रानी बंदरिया की योनि में सब कुछ भूल गई। थोड़े समय के बाद ही इन दोनों ने यह देह भी त्याग दिया। अब इनका तीसरा जन्म पुनः मनुष्य योनि में हुआ। उस ब्राह्मणी ने तो एक ब्राह्मण के यहाँ कन्या के रूप में जन्म लिया तथा रानी को एक राजा के यहाँ राजकन्या के रूप में जन्म मिला। उस ब्राह्मण कन्या का नाम भूषणा देवी रखा गया तथा विवाह योग्य होने पर उसका विवाह गोकुल निवासी अग्निभेल नामक एक ब्राह्मण से कर दिया गया। भूषणा देवी इतनी सुंदर थी कि वह आभूषण रहित होते हुए भी अत्यंत सुंदर लगती थी। इतनी सुंदर कि कामदेव की पत्नी रति भी उसके सम्मुख लजाती थी। भूषणा देवी के अत्यंत सुंदर, सर्वगुण संपन्न, चंद्रमा के समान, धर्मवीर, कर्मनिष्ठ और सुशील स्वभाव वाले आठ पुत्र उत्पन्न हुए और यह सब शिव जी के व्रत का ही पुनीत फल था। वहीं दूसरी ओर शिव विमुख रानी के गर्भ से कोई पुत्र नहीं हुआ और वह निसंतान होने से दुखी रहने लगी थी। रानी और ब्राह्मणी में जो प्रीति पहले जन्म में थी, वह अब भी बनी हुई थी। भूषणा देवी रानी से मिलती भी रहती थी। जब रानी वृद्धावस्था को प्राप्त होने लगी, तब जाकर उसके एक गूंगा, बहरा तथा बुद्धिहीन अल्पायु वाला पुत्र उत्पन्न हुआ और वह भी नौ वर्ष की आयु में क्षणभंगुर हो संसार को छोड़कर चला गया। अब तो रानी पुत्र शोक में अत्यंत दुखी और व्याकुल रहने लगी। दैव योग से एक दिन भूषणा देवी ब्राह्मणी रानी के यहाँ अपने सब पुत्रों को लेकर जा पहुंची। रानी का हाल सुनकर उसे बहुत दुख हुआ, किंतु इसमें किसी का क्या वश। कर्म और प्रारब्ध के लिखे को तो स्वयं ब्रह्मा जी भी नहीं मिटा सकते। रानी कर्मच्युत भी थी, इसी कारण उसे दुख झेलना पड़ रहा था। रानी उस ब्राह्मणी के ऐसे वैभव और आठ पुत्रों को देखकर मन में ईर्ष्या कर उठी तथा उसके मन में पाप उत्पन्न हो गया। ब्राह्मणी ने रानी का संताप दूर करने के निमित्त अपने आठों पुत्रों को रानी के पास छोड़ दिया और अपने घर चली आई। रानी ने पाप के वशीभूत होकर उन ब्राह्मण पुत्रों की हत्या करने का विचार बनाया और इसी विचार से उसने लड्डू में विष मिलाकर उनको भोजन करा दिया। सबने प्रसन्न हो भोजन पा लिया, परंतु भगवान शंकर की कृपा से एक भी बालक की मृत्यु नहीं हुई। यह देखकर तो रानी अत्यंत आश्चर्यचकित हो गई और इस रहस्य का पता लगाने का विचार किया।
भगवान की पूजा सेवा से निवृत्त होकर एक दिन जब भूषणा देवी आई तो रानी ने उससे कहा कि मैंने तेरे पुत्रों को मारने के लिए विष मिलाकर लड्डू खिला दिए, किंतु इनमें से एक भी नहीं मरा। तूने ऐसा कौन सा दान पुण्य व्रत किया है जिसके कारण तेरे ये पुत्र नहीं मरे और तू नित्य सुख भोग रही है? तू बड़ी सौभाग्यवती है। इन सब का भेद तू निष्कपट होकर मुझे समझा। मैं तेरी बड़ी ऋणी रहूँगी। रानी के ऐसे दीन वचन सुनकर भूषणा ब्राह्मणी कहने लगी, हे रानी सुनो, तुमने तीन जन्म का हाल कहती हूँ। रानी के ऐसे दीन वचन सुनकर भूषणा ब्राह्मणी कहने लगी, हे रानी सुनो, तुमसे मैं तीन जन्मों का हाल कहती हूँ, ध्यानपूर्वक सुनना। पहले जन्म में तुम राजा नहुस की पत्नी थी और तुम्हारा नाम चंद्रमुखी था और मेरा नाम भद्रमुखी था और मैं ब्राह्मणी थी। हम तुम अयोध्या में रहते थे और मेरी तेरी बड़ी प्रीति थी। एक दिन हम तुम दोनों सरयू नदी में स्नान करने गए और दूसरी स्त्रियों को संतान सप्तमी का उपवास, शिव जी का पूजन अर्चन करते देखकर हमने तुमने भी इस व्रत को करने की प्रतिज्ञा की थी, किंतु तुम राजमद के कारण सब भूल गई और झूठ बोलने का तुमको दोष लगा, जिसे तुम आज तक भोग रही हो। और मैंने इस व्रत को आचार विचार सहित नियम पूर्वक सदैव किया है और आज भी करती हूँ। दूसरे जन्म में तुमको बंदरिया का जन्म मिला तथा मुझे मुर्गी की योनि मिली। भगवान शंकर की कृपा से इस व्रत के प्रभाव से भगवान नाम को मैं इस जन्म में भी नहीं भूली और निरंतर इस व्रत को नियमानुसार करती रही। तुम अपने इस संकल्प को इस जन्म में भूल गई। मैं तो समझती हूँ कि तुम्हारे ऊपर यह जो भारी संकट है उसका एकमात्र यही कारण है और दूसरा कारण हो ही नहीं सकता। इसलिए मैं कहती हूँ कि तुम अब भी संतान सप्तमी के व्रत को नियम से करो तो कदाचित तुम्हारा संकट दूर हो जाए। लोमस ऋषि ने कहा कि हे देव की भूषणा ब्राह्मणी के मुख से अपने पूर्व जन्म की कथा तथा व्रत के संकल्प की बात सुनकर रानी को भी पुरानी बातें याद आ गईं और वह पश्चाताप करने लगी। भगवान शंकर एवं देवी पार्वती की अपार महिमा का गुणगान करने के बाद रानी ने उसी दिन से नियमानुसार संतान सप्तमी का व्रत करना शुरू कर दिया, जिसके प्रभाव से रानी को संतान सुख भी मिला तथा संपूर्ण सुखों को भोग कर वह रानी शिवलोक को गई। भगवान शंकर के इस व्रत का प्रभाव ऐसा है कि पथभ्रष्ट मनुष्य भी भूल सुधार कर अपने पथ पर अग्रसर हो जाता है और अंत में ऐश्वर्य भोग कर मोक्ष पाता है। लोमस ऋषि ने कहा कि हे देवकी, इसलिए मैं तुमसे भी कहता हूँ, इस व्रत को करने का दृढ़ संकल्प अपने मन में करो तो तुमको भी अब अपूर्व संतान सुख प्राप्त होगा।
इतनी कथा सुनकर देवकी हाथ जोड़कर लोमस ऋषि से कहने लगी, हे ऋषिराज, इस पुनीत व्रत का विधान, नियम, विधि विधान आदि मुझे विस्तार से समझाइए। यह सुनकर ऋषि बोले, हे देवकी, यह पुनीत व्रत भादों के महीने की शुक्ल पक्ष की सप्तमी के दिन किया जाता है। उस दिन ब्रह्म मुहूर्त में उठकर किसी नदी अथवा कुएँ के पवित्र जल में स्नान करके स्वच्छ पवित्र वस्त्र पहनना चाहिए। फिर श्री शंकर भगवान तथा जगदम्बा पार्वती जी की मूर्ति की स्थापना करें। इन प्रतिमाओं के सम्मुख सोने, चांदी अथवा रेशम के तारों का एक गंडा बनावें। उस गंडे में सात गांठें लगानी चाहिए। इस गंडे को धूप, दीप, अष्टगंध से पूजा करके अपने हाथ में बांधें और भगवान शंकर से अपनी कामना सफल होने की शुद्ध भाव से प्रार्थना करें। तदंतर सात पुआ बनाकर भगवान को भोग लगाएँ। साथ ही पुआ एवं यथाशक्ति सोने अथवा चांदी की एक अंगूठी बनवाकर इन सबको एक तांबे के पात्र में रखकर उनका षोडशोपचार विधि से पूजन करके किसी सदाचारी, धर्मनिष्ठ, कर्मनिष्ठ, सतपात ब्राह्मण को दान में देवें। इसके बाद सात पुआ ही स्वयं प्रसाद के रूप में ग्रहण करें। इस प्रकार व्रत का पारायण करना चाहिए। भाद्रपद ही नहीं, प्रतिमास के शुक्ल पक्ष की सप्तमी के दिन हे देव की इस व्रत को इस प्रकार नियम पूर्वक करने से साधक के समस्त पाप नष्ट होते हैं और भाग्यशाली संतान उत्पन्न होती है। अंत में उसे शिवलोक की प्राप्ति होती है। हे देवकी, मैंने तुमको संतान सप्तमी का व्रत संपूर्ण विधि विधान विस्तार से वर्णन कर दिया है। अब तुम भी इसको नियम पूर्वक करो, जिससे तुमको उत्तम पूर्ण आयु संतान प्राप्त होगी। इतनी कथा कहकर भगवान आनंद कंद श्री कृष्ण ने धर्मावतार युधिष्ठिर से कहा कि श्री लोमस ऋषि इस प्रकार हमारी माता को शिक्षा देकर चले गए। ऋषि के कथनानुसार हमारी माता देवकी ने इस व्रत को नियमानुसार किया, जिसके प्रभाव से हम उत्पन्न हुए हैं। यह व्रत विशेष रूप से स्त्रियों को तो कल्याणकारी है ही, परंतु पुरुषों को भी समान रूप से कल्याणदायक है। संतान सुख देने वाला, पापों का नाश करने वाला यह उत्तम व्रत, जिसे स्वयं भी करें और मनोकामना पूर्ण होने पर दूसरों को भी करावें। नियम पूर्वक जो कोई इस व्रत को करता है, भगवान शंकर एवं पार्वती जी की सच्चे मन से आराधना करता है, वह निश्चय ही अमर यश प्राप्त करके अंत में शिवलोक को प्राप्त होता है। व्रत कथा समाप्त। बोलो हर हर महादेव की जय, बोलो गौरी माता की जय, श्री गणेश भगवान की जय, भगवान कार्तिकेय की जय।
शक्ति के रूप में देख रहे हैं तो फिर विधि विधान तो पूरे करने ही पड़ेंगे। चलिए जानते हैं मंदिर में भगवान शिव जी की पूजा का क्या सही तरीका होता है। मैं हूं आपके साथ प्रियंका तिवारी और स्वागत करती हूँ।